Hello students, good morning. Welcome to our YouTube channel Topdev education hub. आज हम th science में बायोलॉजी का जो चैप्टर हमारे पास है why do we fall ill, ये करेंगे। हम बीमार क्यों होते हैं। टोटल नंबर में 13 चैप्टर है ये। तो सबसे पहले हेल्थ क्या होती है? The condition of the body to function physically, socially and mentally well is called a health. कि बॉडी की वो कंडीशन जहाँ पे हम फिजिकली, सोशली, मेंटली अच्छे हों उसको हम हेल्थ कहेंगे। A body with good physical and mental condition we call it a healthy body. एक ऐसी बॉडी जो फिजिकली मेंटली सही हो उसको हम हेल्थी बॉडी कहते हैं। It is not just a body free from disease और वीकनेस। हाँ, ये नहीं कि हमारे पास कोई, हमें कोई डिजीज नहीं है तो हम हेल्थी हैं, but a state of thorough physical, mental and social wellbeing, यानी कि हमें हर पैटर्न में, हर क्राइटेरिया में सही होना चाहिए। फिजिकली, मेंटली और सोशली हम अच्छे होंगे तो ही हम हेल्थी कहलाएँगे। अब ये तो हमने कर लिया कि हेल्थ क्या होती है, कि हम सोशली, फिजिकली, मेंटली अच्छे हों तो हम कहेंगे कि हम हेल्थी हैं। अब डिजीज क्या है? Disease, disease, disease a particular abnormal condition, एक विशेष अबनॉर्मल कंडीशन और फंक्शन अफेक्टिंग द पार्ट और entire organism is called a disease. एक ऐसी कंडीशन जो हमारे किसी बॉडी पार्ट को या सारे शरीर को प्रभावित करता है उसको हम डिजीज कहेंगे। A body infected with a disease is called diseased body. ऐसा बॉडी जिसमें कोई डिजीज है उसको डिजीज्ड बॉडी हमें कहेंगे कि वो बीमार शरीर है। अब यहाँ पे दोनों टर्म हमें अच्छे से करने की हेल्थ का मतलब क्या है और डिजीज का मतलब क्या है। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा कोजेज ऑफ डिजीज। डिजीज के कारण क्या हैं, तो ध्यान से देखें। Causes of a disease. Disease are caused as a result of following reasons. कुछ रीजन है जिनके कारण हम बीमार होते हैं। फर्स्ट हमारे पास है lack of nutritious and sufficient food. हमें पोषक तत्वों वाला पर्याप्त भोजन ना मिले, उसकी कमी हो तो हम बीमार हो जाएँगे। अनहेल्थी एंड डर्टी सराउंडिंग, हमारे आसपास का जो सराउंडिंग है, वातावरण, वो गंदा है, साफ नहीं है। Contact with an infected person, कोई बीमार व्यक्ति था उसके कॉन्टेक्ट में हम आ जाएँ। Using the personal belonging of an infected person, कोई बीमार व्यक्ति है उससे संबंधित वस्तुओं का हम यूज करें। और नेक्स्ट हमारे पास है eating untreated water and food, जो गंदा पानी है, गंदा भोजन है, उसका यूज करें। From an unclean and unhygienic condition से, अनहाइजेनिक प्लेस से, जो सही जगह से, साफ जगह से नहीं आया है, उस भोजन का, उस पानी का हम यूज करें। लैक ऑफ हाइजेनिक प्रैक्टिस, साफ सफाई का हम ध्यान ना रखें। तो ये कुछ रीजन है जिनकी वजह से हम बीमार हो सकते हैं, डिजीज का कोज बनता है। अब हमारे पास डिजीज जो है वो ड्यूरेशन के अनुसार दो टाइप की हैं कि जो डिजीज हैं कुछ थोड़े समय की हैं, कुछ ज़्यादा समय की हैं। इसके अनुसार डिजीज हमारे पास रहेंगे दो टाइप की। फर्स्ट हमारे पास है एक्यूट डिजीज। तो सबसे पहले देखेंगे एक्यूट डिजीज क्या होती हैं।
The disease that persist for only a short period of time, ऐसी डिजीज जो थोड़े समय के लिए रहती हैं उनको हम एक्यूट डिजीज बोलते हैं। जैसे में खांसी, जुकाम, बुखार हो गया है तो ये एक्यूट डिजीज है। एग्जाम्पल कफ, कोल्ड, फीवर, ये डिजीज कुछ टाइम में ही, कुछ घंटे में ही ठीक हो जाती हैं, तो ऐसी डिजीज को हम एक्यूट डिजीज कहते हैं। As acute disease last for a short period of time, कि एक्यूट डिजीज थोड़े समय के लिए होती हैं, it does not get enough time to cause any fatal effect to the general health. इसलिए ये डिजीज हमारे स्वास्थ्य को ज़्यादा लंबे समय तक प्रभावित नहीं करते, कोई बुरा प्रभाव नहीं डालती। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा अब क्रोनिक डिजीज, कि क्रोनिक डिजीज क्या होती हैं। अब जो डिजीज ज़्यादा समय की हो, ज़्यादा समय तक हमें प्रभावित करें, the disease that persist for a longer period of time, ऐसी डिजीज जो लंबे समय तक हमें प्रभावित करें और इवन लाइफ टाइम, जीवन भर तक भी प्रभावित कर सकती हैं, are called chronic disease. Example elephantiasis, cholesterol, heart attack, cancer, emphysema, bronchitis, ये कुछ डिजीज हैं जो हमें लंबे समय तक प्रभावित करती हैं। ये हमारे पास एलिफेंटियासिस दिखाया गया है जिसमें जो लिम्ब है हमारे, उनका साइज क्या हो जाता है, इंक्रीज हो जाता है, हाथी पांव डिजीज बोलते हैं इसको। Due to its longevity, chronic disease impart major effect on the general health of a person. कि जो क्रोनिक डिजीज वो लंबे समय तक रहती हैं, इसलिए हमारी जनरल हेल्थ को ये प्रभावित करती हैं। तो यह हमारे पास था क्रोनिक डिजीज और एक्यूट डिजीज। अब एक टर्म आती है पैथोजन। पैथोजन्स क्या होते हैं? जो डिजीज कोजिंग माइक्रोब्स हैं, ऐसे माइक्रोब जो बीमारी फैलाते हैं उनको हम पैथोजन्स कहते हैं। तो pathogens, a disease causing micro organism is called a pathogen. Disease causing micro organism को हम पैथोजन कहेंगे। एग्जाम्पल है बैक्टीरिया, वायरस एटसेट्रा। तो ये कुछ यानी कि माइक्रोब्स जो भी हैं, माइक्रो ऑर्गेनिज्म बीमारी फैलाते हैं, उनको हम कहते हैं पैथोजन। <clears throat> नेक्स्ट हमारे पास है, अब हमने किया था इससे पहले कि एक्यूट डिजीज और क्रोनिक डिजीज, ये हमारे पास ड्यूरेशन के अनुसार थी कि थोड़े समय की हैं या ज़्यादा समय की हैं। अब हमारे पास दो टाइप की डिजीज हैं, इन्फेक्टियस और नॉन इन्फेक्टियस। ये हमारे पास डिपेंड करेंगे कि इनका ट्रांसमिशन कैसे होता है, एक से दूसरे में फैलती हैं या नहीं फैलती। तो इसके अनुसार हमारे पास ट्रांसमिशन के अनुसार भी डिजीज दो टाइप की हैं, इन्फेक्टियस एंड नॉन इन्फेक्टियस। तो हमारे पास रहेगा सबसे पहले इन्फेक्टियस डिजीज क्या होती हैं, तो ध्यान से देखें infectious disease, the disease cause due to infection, वो डिजीज जो इन्फेक्शन के कारण होती हैं, स्प्रेड बाय माइक्रोब्स, जो माइक्रोब्स के कारण, सूक्ष्म जीवों के कारण होता है, such as bacteria, virus, fungi, are called infectious disease. कि जो इन्फेक्टियस डिजीज हैं ये <clears throat> इन्फेक्शन के कारण होता है, जो इन्फेक्शन बैक्टीरिया, फंगी, वायरस के कारण होता है उसको हम बोलते हैं infectious disease. Example Covid nineteen जो भी फैला हुआ है, chicken pox, AIDS, dengue, fever, cold, ये कुछ ऐसी डिजीज हैं जो वायरस के कारण होती हैं और इन्फेक्टियस डिजीज हैं।
इसके बाद हमारे पास टाइफॉइड, कोलेरा, ट्यूबरक्लोसिस, ये बैक्टीरिया के कारण होती हैं। मलेरिया, कालाजार, ये प्रोटोजोआ के कारण होती हैं। और ये सारी ऐसी डिजीज हैं जो इन्फेक्टियस डिजीज है, एक से दूसरे में फैलती हैं। इसके बाद हमारे पास रहेगा कि these disease are spread by microbes. ये जो डिजीज हैं ये माइक्रोब्स के द्वारा, सूक्ष्म जीवों के द्वारा फैलती हैं। They can be transmitted from an infected person to a healthy by several means. बहुत से तरीके से ये बीमारियाँ एक अनहेल्थी पर्सन से, इन्फेक्टेड पर्सन से, बीमार आदमी से स्वस्थ आदमी में लग जाती हैं। Therefore infectious disease are also called communicable disease. इसलिए हम इन्फेक्टियस डिजीज को कम्युनिकेबल डिजीज भी कहते हैं। इसके बाद हमारे पास रहेगा नॉन इन्फेक्टियस डिजीज, कि नॉन इन्फेक्टियस डिजीज क्या होती हैं। इससे पहले हम क्या इन्फेक्टियस डिजीज जो माइक्रोब्स के द्वारा या <clears throat> एक से दूसरे में फैलती हैं, यानी कि उनको हम कम्युनिकेबल डिजीज या इन्फेक्टियस डिजीज कहते हैं। अब हमारे पास है non infectious disease. The disease that are caused by means other than microbes, ऐसी डिजीज जो माइक्रोब्स के कारण नहीं होती, are called non infectious disease. They are mainly caused by internal means, मुख्य रूप से इंटरनल या एक्सटर्नल फैक्टर्स के कारण होती हैं ये। इंटरनल मीन्स में like personal hygiene, environmental factors, genetic disorders, यानी कि these are mainly caused by internal factors, इसमें पर्सनल हाइजीन शामिल है। इसके अलावा एनवायरमेंटल फैक्टर्स या जेनेटिक डिसऑर्डर के कारण ये बीमारियाँ होती हैं। तो ये कोज ये ध्यान से करना है हमें कि ये होती क्यों हैं। तो यहाँ पर हमारे पास है पर्सनल हाइजीन, इसके अलावा एनवायरमेंटल फैक्टर और इसके अलावा जेनेटिक डिसऑर्डर, इनकी वजह से हो सकती हैं। एग्जाम्पल देखें ध्यान से, कैंसर है, डायबिटीज है, heart disease, stroke, chronic lung disease etcetera, ये ऐसी डिजीज हैं जो नॉन इन्फेक्टियस डिजीज कहलाती हैं। As they are not caused by microbes, ये डिजीज माइक्रोब्स के द्वारा नहीं होती, therefore they do not spread from infected person to a healthy person, इसलिए ये एक बीमार आदमी से, एक इन्फेक्टेड पर्सन से, अनहेल्थी पर्सन से हेल्थी पर्सन में ट्रांसफर नहीं होती। Therefore they are also called non communicable disease, इसलिए इन डिजीज को हमें नॉन कम्युनिकेबल डिजीज भी कहते हैं। नेक्स्ट हमारे पास है mode of transmission of disease, कि डिजीज फैलती कैसे है, कैसे डिजीज एक से दूसरे में जाती हैं या क्या-क्या ट्रांसफर का तरीका हो सकता है। तो ध्यान से देखें, mode of transmission of a disease. The disease that spread from an infected person to a healthy person and disease free person are called communicable disease. वो डिजीज जो एक बीमार आदमी से, एक इन्फेक्टेड पर्सन से दूसरे हेल्थी पर्सन में फैल जाती हैं, उनको हम कम्युनिकेबल डिजीज कहते हैं। ये हम स्टडी कर चुके हैं।
These disease spread when infected person sneeze or cough. ये कब फैलती हैं? जब बीमार आदमी है वो छींकता है या खांसता है। They throw tiny droplet of water into the air, तब वहाँ पर जो ड्रॉपलेट ऑफ वाटर है यानी कि छींकने से खांसने से बिल्कुल बारीक कण वाटर के आ जाते हैं एयर के अंदर। That contain the microbes of the infection, उसके अंदर फिर उन टीनी ड्रॉपलेट के अंदर इन्फेक्शन फैलाने वाले सूक्ष्म जीव होते हैं, माइक्रोब्स होते हैं। फिर क्या होगा? A healthy person standing nearby when inhale the air, जब कोई स्वस्थ व्यक्ति है वो वहाँ पर नज़दीक खड़ा होगा, वो उस हवा को सांस को अंदर लेगा। They take in the infected air and may fall sick, तो वहाँ से वो इन्फेक्टेड जो एयर है जिसके अंदर माइक्रोब हैं वो सांस के द्वारा उसके शरीर के अंदर जाएगा और वो भी बीमार हो जाएगा। Some examples of communicable disease, ये चिकन पॉक्स है, ट्यूबरक्लोसिस है, निमोनिया है, ये कुछ डिजीज बताई गई हैं। These disease also spread when the excreta of infected person somehow get mixed with the drinking water used by the other people to drink. और कैसे फैल सकती हैं? कई बार इन्फेक्टेड पर्सन का जो वेस्ट मटेरियल है वो क्या है, ड्रिंकिंग वाटर में मिक्स हो जाए, अब उस पानी का जो इंसान यूज करेंगे वो भी उससे बीमार हो सकते हैं। नेक्स्ट देखें ध्यान से, इसके बाद हमारे पास रहेगा disease like cholera, typhoid spread through this means and cause disease a new host. अब कोलेरा, टाइफॉइड ये बीमारियाँ हैं, इसी प्रकार गंदा पानी पीने से ये होती है, इन्फेक्टेड जो हमारे पास पोल्यूटेड वाटर है उसके कारण ये बीमारी होती है। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा communicable disease also spread through sexual intercourse. Sexual act के द्वारा भी कम्युनिकेबल डिजीज फैलती हैं between an infected person and a healthy person. Therefore, disease like acquired immunodeficiency syndrome, HIV AIDS, syphilis are the sexually transmitted disease. तो ये जो एड्स है, सिफिल्स है जो बताई गई हैं, ये हमारे पास एसटीडी हैं या एसटीआई, सेक्सुअली ट्रांसमिटेड डिजीज या सेक्सुअली ट्रांसमिटेड इन्फेक्शन। अब यहाँ पे बताया गया है एक्वायर एचआईवी एड्स के बारे में। Acquired immunodeficiency syndrome HIV AIDS can also spread through other means. एक तो सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से हो गया एड्स, कि एड्स एक तो सेक्सुअल कॉन्टेक्ट से फैलता है, और कैसे फैलेगा ये? Like blood to blood contact with an infected person by using same syringe in hospital. Same syringe का यूज करें, एक इन्फेक्टेड पर्सन है जिसको एड्स है, वो सिरिंज <clears throat> अगर उसने यूज की, यूज की है, दूसरा इंसान उसी सिरिंज को यूज करता है तो उसको भी एड्स हो सकता है। और using same personal belongings, razor है, टूथब्रश है, इनका यूज करने से भी एड्स हो सकता है। और क्या तरीका है इसके अलावा? Acquired immunodeficiency syndrome AIDS can also spread to a healthy baby from their mother during pregnancy. यदि किसी मदर को एड्स है तो उसके बच्चे को भी वो प्रेगनेंसी के दौरान हो सकता है, और बाई ब्रेस्ट फीडिंग जब उसको दूध पिलाती है उस दौरान भी ये हो सकता है।
नेक्स्ट हमारे पास है some disease like skin infection, ringworms, conjunctivitis are spread by direct contact. कुछ डिजीज हैं जैसे स्किन इन्फेक्शन है, रिंग वॉर्म है, ये फंगस के कारण होती हैं। पहले ये साइड में लिख लें, स्किन इन्फेक्शन है, रिंग वॉर्म्स हैं, ये फंगस के कारण होती हैं। इनको नोट कर लें कि फंगस के कारण होने वाले डिजीज हैं ये। कि some disease like skin infection, ringworm, conjunctivitis are spread by direct contact with infected person. ये इन्फेक्टेड पर्सन से डायरेक्ट कॉन्टैक्ट में आने से लगती हैं, हैंडशेक से, टच से, किस से, इनसे बीमारियाँ हो सकती हैं। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा इसके बाद <clears throat> vectors क्या होते हैं। नेक्स्ट हमारे पास रहेगा कि वेक्टर्स क्या हैं। Many disease are carried from infected person to a healthy person through animals. Vectors वो हैं जो बीमारी को फैलाते हैं। कि मैनी डिजीज, जो बहुत सी डिजीज हैं वो इन्फेक्टेड पर्सन से हेल्थी पर्सन में एनिमल्स के द्वारा फैलती हैं और इन एनिमल्स को हम वेक्टर्स कहते हैं। कुछ एग्जाम्पल बताए गए हैं। Mosquitoes and house flies, mosquitoes and मच्छर हैं, घरेलू मक्खियां हैं, ये गुड एग्जाम्पल हैं वेक्टर्स के। The female Anopheles mosquito, female Anopheles mosquito है, ये मलेरिया फैलाता है, मलेरिया का जो प्रोटोजोआ है उसको लेके जाता है ये। फीमेल एडिस मॉस्क्यूटो है, ये डेंगू फैलाता है, डेंगू के वेक्टर को लेके जाता है, डेंगू के माइक्रोब को लेके जाता है ये। यहाँ पर और बताया गया है, ये इंपॉर्टेंट थे ये तीनों ही। नेक्स्ट हमारे पास है house fly sit on the garbage, drains, human and animal excreta and then fly off and sit on the uncovered food. जो घरेलू मक्खियाँ होती हैं वो गंदगी पर, drains, human animal waste material पर, एक्सक्रीटा वहाँ पर बैठते हैं और खुले फूड के ऊपर, अनकवर्ड फूड के ऊपर बैठते हैं, कंज्यूम्ड बाय हेल्थी पर्सन, जिनको फिर हेल्थी पर्सन यूज करते हैं। This way house fly transmit the disease to the new healthy host. इस प्रकार से जो घरेलू मक्खियाँ होती हैं ये क्या करती हैं, फिर गंदगी फैलाती, ये बीमारी फैलाती हैं एक स्वस्थ इंसान के अंदर। अब यहाँ पर कुछ तरीके बताए गए हैं कि हेल्थी पर्सन किस प्रकार से बीमार हो सकता है। यहाँ पर एक इन्फेक्टेड पर्सन है, उस हेल्थी इंसान के अंदर, हेल्थी पर्सन के अंदर डिजीज कैसे ट्रांसफर हो सकती है। तो ये देखो, through direct contact, direct contact से हो सकती है। यहाँ पे कुछ रीजन बताए गए हैं डायरेक्ट कॉन्टैक्ट के। थ्रू इनडायरेक्ट कॉन्टैक्ट, उसके बिलोंगिंग्स को यूज करने से हो सकती हैं। यहाँ पर अनहाइजेनिक फूड से हो सकती हैं, या फिर ये वेक्टर्स के द्वारा हो सकती हैं। तो ये कुछ तरीके हैं जिनके द्वारा जो कम्युनिकेबल डिजीज है वो ट्रांसफ़र होती हैं। तो आज इतना ही करेंगे हम, और जो बच्चे नए हैं हमारे चैनल पर वो चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करें, कमेंट जरूर करें वीडियो का, और नोटिफिकेशन ऑन कर लें ताकि नई वीडियो आपको तुरंत मिलती रहे, पता चल जाए आपको। Thank you. <clears throat>